तो गाईज आज एक काफी बढ़िया कार्डिस्ट्री मूव सीखेंगे जो कोई इस तरीके का लगता है देखने में ठीक है और इसी के साथ हम लोग इस वीडियो में जो है गीववे मैंने रखा था विंक्स प्लेइंग का विसक उसका भी विनर का अनौंस करेंगे तो यार व मूव करना काफी सिंपल है इसका मुझे नाम नहीं मालूम कि यार इसको क्या बोलता है लेकिन काफी अच्छा लगता है और एक ट्राइंगल डिस्पले आता है इसमें ठीक है ट्राइंगल जैसा बन जाता है और काफी easy to do है अगर आप काड़े स्ट्री में थोड़ा सा भी जानते हो तो यार आपको काफी आसानी से आप कर सकते हो इसको तो first of all मैं भी breakdown कर देता हूं कि यार आपको पहले z grip में आना है कुछ इस तरीके से और फिर अपने ring finger और pinky finger से इस card को ऐसे निकाल के कुछ इस तरीके से ले आना है और फिर index finger को ऐसे छोड़के यह जो packet है इसक pressure लगा के आप जो यह triangle form कर सकते हो ठीक है तो अभी मैंने इसको काफी जल्दी से समझा दिया अभी मैं slowly आपको दिखाऊंगा कि आप इसको करोगे कैसे तो first आपको z grip में लाना है कुछ इस तरीके से ठीक है यह हो गया z grip अगर यह पता नहीं है तो मैं दिखा देता हूं आ और थम से यहां पर पकड़ना है index finger से यहां पर और यह जो तीन finger है यहां पर side में रहेगा और deck यहां पर नीचे की तरफ नहीं है थोड़ा से उपर है तो आप क्या करोगे इसको पहले यहां से ब्रेक करोगे more than half ठीक है और फिर ऐसे ब्रेक करोगे यहां से ठीक है तो यह क आप इसको ऐसे करोगे और फिर निकालना पड़ेगा ठीक है फिर्स जब आप पहली बार करोगे तो थोड़ा सा problem होगा कंदे में मगडर धीरे धीरे आप अगर practice करोगे तो हो जाएगा तो आपको ऐसे निकालना है और फिर इसको निकालने के बाद यह वाला packet को आपको ऐस से आपको ऐसे पकड़ लेना है और इसको इसके alignment में लाना है ठीक है कुछ इस तरीके से और फिर लाने के बाद जो हमारा index finger है इससे आप इसको pressure डालोगे इससे क्या होगा यह जो packet है यह ऐसे slide होके ऊपर की तरफ आ जाएगा ठीक है और ऊपर आने के बाद यह finger इसको ऐसे catch क दिखा सकते हो दिखाने के बाद close करना काफी simple है यहां सब middle finger से इसको slide करोगे और फिर ऐसे close कर दोगे तो काफी simple है मैं दुबारा से दिखा देता हूं पहले z grip में लाना होगा फिर यह जो है इसको ऐसे extend करना होगा अगर आपको यह वाला cut मालूम है जो मैंने सिखाया था कुछ दिन पहले तो आपको यह वाला position जो है यह वाला काफी आप इससे जान पहचान होगा लेकिन अगर नहीं आता है तो मैं वापस से दिखा दे रहा हूं कि यार आपको इसको ऐसे दबा के इसको ऐसे निकालना है और फिर यह जो पैगट है इसको ऐसे नीचे ले आना है और फिर इन दोनों को एक साथ parallel करना है आपको और फिर कहां से slide करके इसको आप triangular position में दिखा सकते हो फिर middle finger से slide करके आप close कर सकते हो तो बस यही था यह move अभी चलिए winner की तरफ बढ़ते कि यार giveaway का winner कौन है तो let's go तो guys आज है 2nd April और जैसा कि मैंने कहा था कि 1st year 2nd April को मैं winner announce कर दूँगा तो आज अभी winner जानने का time है तो यार मैं help लोगा इस deck से कि winner कौन है मुझे भी नहीं पता तो यहाँ पे मेरे पास है 2 joker ठीक है अब यह दोनों मेरे को help करेगा winner जानने के लिए ठीक है तो यहाँ पर होगा एक joker और यहाँ पर 2 joker तो लोग क्या करेंगे यह deck है इसको ऐसे नीचे से tap करेंगे और दोनों joker के बीच में card आ जाएगा जो की है हम लोग का winner king of spade ठीक है तो king of spade है इस giveaway का winner तो भाई तुम जहाँ पर भी हो मेरे को अपना address email कर दो और मैं तुमको deck भेज दूँगा ठीक है तो बस आज के लिए बस इतना ही अभी हो तो subscribe कर देना और चल यह नहीं है winner असली winner जो है वह हम लोगों का यह ठीक है तो यह मजाक था हर जोहरी भाई तुम ही हो winner ठीक है तो मैंने तुमको message कर दिया personally आप चेक कर लो और अपना address है सब कुछ है वहाँ पे भेज दो मेरे को और आपको मैं भेज दूँगा wings playing card मुझे ठीक है तो बस आज कर इतना ही तो यार अगर ऐसी giveaway मैं करता रहता हूँ तो यार अगर आपको भी जीतना है तो यार चैनल को चलो गिरी जा तुम लोग सब सब तो गिर रहा है तो चैनल को subscribe कर देना और इस वीडियो को कर देना like मैं भी मिलूंगा next वीडियो में झाल उना करें जाम अगर आपको कर दो यार रहा है तो यार आपकोर सकतर चैनल को कि है तो यार आपको कर दो क्रeजना यारवां तो यार कर दो पहा है तो